इवनिंग प्यारे बच्चों, मैं हूं आपके एजुकेटर पूर्णिमा और हम करेंगे worksheet नंबर 32। सब्जेक्ट आपका Social Science है, क्लास आपकी सेवेंथ है और डेट है 8 फरवरी। Devotional path to the divine, भक्ति मार्ग की बात की जा रही है इसमें। हम सिक्स क्लास में पढ़ चुके हैं। Dear students, we have studied in the class 6 that history is not studying the history of kings और क्वींस। कि भाई जो हिस्ट्री है वो सिर्फ राजा रानियों की कहानी पढ़ने के लिए नहीं है, बल्कि इसमें कि भाई कॉमन जो मैन था वो किस तरीके से रहता था, किस किस तरीके की इमारतें बनती थी, किस किस टाइप की वहाँ उस टाइम में किताबें होती थी, किस किस टाइप का साहित्य होता था। Common man, monuments, literature etcetera is also the part of history. We will study a particular period of history of Hindi literature, भक्ति काल। हम क्या कर रहे हैं इसमें एक पर्टिकुलर पीरियड के बारे में पढ़ेंगे, भक्ति काल के बारे में। भक्ति डिवोशन का मतलब होता है भक्ति, ठीक है। Through various worksheet on this chapter we will try to find out how the lives of sant, जो संत होते थे, ठीक है, जो कवि होते थे या जो दार्शनिक होते थे, फिलोसफर्स होते थे, वुमेन्स होते थे, किस तरीके की लाइफ थी उनकी, ठीक है। What was their thought on different way of life and philosophy, किस तरीके की वो लाइफ जीते थे। जैसे आजकल हम मानते हैं कि भगवान मोस्ट ऑफ द लोग हैं, अगर बात करें 50% लोग कहते हैं भगवान है, 50% कहते हैं भगवान नहीं है, 50% कहते हैं भाई, कुछ लोग कहते हैं कि भाई सब कुछ लॉजिकल चलता है, कुछ लोग कहते हैं कुछ नेचुरल पावर्स हैं। तो उस टाइम में लोग क्या मानते थे? The seventh to the nineteenth century saw the emergence of a new religious movement. एक नए रिलीजियस मूवमेंट का उभार आया उस टाइम में, लेड बाय द नैनार्स, ठीक है। नैनार्स जो थे, नैनार्स जो थे ये संत थे जो शिव भगवान को पूजते थे। अलवराज जो थे वो विष्णु भगवान को पूजते थे। जो नैनार्स थे वो 63 थे नंबर में और जो अलवराज थे वो 12 थे नंबर में, ठीक है। ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। They preached ardent love of Shiva और Vishnu as the path of salvation. वो कहते थे कि हमें भगवान शिव या भगवान विष्णु को पूजना चाहिए अगर हमें मुक्ति चाहिए। They drew upon the ideal of love and heroism as found in the Sangam literature. Sangam literature जो है एक तमिल लिटरेचर है, तमिल भाषा की, कंपोज की गई थी early century of common era and blend them with the value of bhakti. इसको ब्लेंड किया गया भक्ति टाइम में, इसीलिए इसको संगम बोलते हैं। The Nayanars and Alvars went from, ये प्लेस टू प्लेस जाते थे, यानी कि जगह टू जगह जाते थे और अपनी बहुत सुंदर सुंदर जो ब्यूटीफुल पोएम होती थी वो जहाँ के लोकल लोग होते थे उनकी देवी देवताओं के अपनी ब्यूटीफुल पोएम से उनका बखान करते थे, ठीक है। सेट देम टू म्यूजिक, और उनको म्यूजिक में ढाल देते थे। There is a famous saying about bhakti related to its coming from south to north. कहते हैं कि जो भक्ति जो मूवमेंट है वो साउथ से नॉर्थ की तरफ आया है। Bhakti was born in the southern India and it was brought to north by Ramanand. कहते हैं कि भक्ति का जन्म हुआ था साउदर्न इंडिया में, दक्षिण भारत में, और फिर ये नॉर्थ में आया किसके द्वारा? रामानंद के द्वारा। तो चलिए, नैनार्स कितने बताए? 63, और अलवराज कितने बताए?
कितने बचा है? ये हैं बारह, ठीक है। और ये जो नैनार्स थे, ये शिव की जो तीसरी आंख होती है उससे से याद रख लेना, नैनार्स जो थे शिव के मतलब थे, शिव को पूजते थे और अलवार्स विष्णु को पूजते थे। अब आपकी जो बुक है ना, उसमें एक वो लिखा हुआ है, एक पोएम लिखा हुआ है, ठीक है। Study the composition Manikavyasagar, give in the text book of past second and state how the poet describe अपना रिलेशनशिप, वो किस तरीके से भगवान के साथ डिस्क्राइब करता है। तो इसको अभी करेंगे, पहले ये कर लेते हैं। ट्रू और फॉल्स करना है। Bhakti was started in the southern India. Bhakti कब स्टार्ट हुई थी? साउदर्न इंडिया में, बिल्कुल ठीक है। भक्ति का जन्म कहाँ हुआ था? साउदर्न इंडिया में हुआ था। देयर वर ट्वेल्व नैनार्स, गलत है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे आना था sixty three. Okay, Alvars were devotee of Vishnu, ये बिल्कुल ठीक है, ठीक है। तो ये हो गई हमारी आज की worksheet. अब एक्टिविटी देखो, the devotee and the Lord, यहाँ पे द कंपोजिशन ऑफ मणिकाव्यसागर, तो कहता है into my vile body of flesh, मेरी जो मांस की बॉडी है, you came as though it were a temple of a gold, ठीक है। जब तुम आए तो ये क्या हो गई, एक तरह से खजाना बन गई। And soothe me wholly and saved me, O Lord of a grace, O gem most pure, sorrow and birth and death and illusion you took from me. मतलब जो भी दुख था, जो भी जन्म था, जो भी मृत्यु थी, जो भी माया थी, वो सब मेरे अंदर से चला गया। You took from me and set free, और तुमने मुझे आज़ाद कर दिया। O bliss, O light, I have taken refuge in you, और मैंने तुम्हारे पास शरण ली। And never can I be parted from your, अब मैं तुमसे कभी भी अलग नहीं हो सकता। तो यहाँ पे पोएट क्या कर रहा है, अपना रिलेशनशिप शो कर रहा है कि भाई जो भगवान है और जो कवि हैं वो एक ही हैं, और उनके आने से उनके जीवन में सुख ही सुख आ गए हैं। जो भी दुख थे, जो भी सोरोज थे, जो भी डेथ का डर था, वो सब चला गया है, ठीक है। तो ये हमारी एक्टिविटी हो गई। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे पूछा हुआ था कि स्टडी द कंपोजिशन पढ़ना था आपको, and state that how has the poet describe his relationship with the deity. तो यहाँ पे आप जैसे मैंने उसमें से देखा तो आप ये लिख सकते हैं कि his relation with deity was of a pure love and devotion, भक्ति का और प्यार का रिश्ता था वो भगवान के बीच में, which set him free from all sorrow, illusion, death and birth, जिसने उसको जन्म, मृत्यु और माया के बंधन से छुटकारा दिला दिया। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस तरीके से आप लिख लेंगे। ये थी हमारी आज की worksheet. आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, have a nice day, may God bless you.